दोस्तों, Haryana और पंजाब में रेगुलर बेसिस की Teachers Recruitment आई है। PGT, TGT के लगभग सभी SUBJECTS की यहाँ वैकेंसियां हैं। उसी के साथ साथ primary teachers की recruitment भी आई हुई है। दोस्तों, इस recruitment से जुड़ी हुई सारी जानकारी बिल्कुल विस्तार से आपके साथ इस वीडियो में मैं शेयर करने जा रहा हूं। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखें और ऑल ओवर इंडिया लेवल से Teachers Recruitment से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस YouTube channel को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो और देख लेते हैं डिटेल्ड नोटिफिकेशन इस रेगुलर बेसिस Teachers Recruitment 2024 से जुड़ा हुआ। ये डिटेल्ड नोटिफिकेशन है दोस्तों। PGT के लिए क्वालिफिकेशन देखिए, दो साल का इंटीग्रेटेड एमए एमएससी कोर्स आपने कर रखा और regional college of education of NCERT से कंसर्न सब्जेक्ट में पचास प्रतिशत अंकों के साथ, या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन कंसर्न सब्जेक्ट में पचास प्रतिशत अंकों के साथ आपने कर रखी हो, तो ये आप ध्यान रखिएगा। Post graduation degree, masters degree आपके पास होनी चाहिए कंसर्न सब्जेक्ट में पचास प्रतिशत अंकों के साथ। कंसर्न सब्जेक्ट यहाँ ये दर्शा दिए गए हैं। ये देखिए दोस्तों, ये कंसर्न सब्जेक्ट है। आप वीडियो को रोक के कंसर्न सब्जेक्ट देख सकते हैं अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। जहां तक बात है TGT की, TGT के लिए आपने कर रखी हो ग्रेजुएशन कंसर्न सब्जेक्ट में। हाँ जी दोस्तों, bachelor's degree with at least fifty percent marks in the concern subject and combination या फिर कॉम्बिनेशन ऑफ सब्जेक्ट, तो ये आप देख लीजिए। या फिर चार साल का integrated degree course regional college of education of NCERT से कंसर्न सब्जेक्ट में आपने कर रखा हो, या पोस्ट ग्रेजुएशन कम से कम पचपन प्रतिशत अंकों के साथ आपने कर रखी हो, और उसी के साथ साथ तीन साल का इंटीग्रेटेड B.Ed एमएड आपने कर रखा हो। और दोस्तों PGT के लिए मास्टर्स डिग्री के साथ साथ आपने B.Ed भी कर रखी हो, ये आप ध्यान रखिएगा। ये देखिए नीचे यहाँ दिया गया है, मैं आपको बता देता हूँ, ये कंसर्न सब्जेक्ट है और उसी के साथ साथ आपने B.Ed भी कर रखी हो। TGT के लिए भी B.Ed आपने कर रखी हो, सीटेट भी आपका क्लियर होना आवश्यक है, या फिर टेट किसी भी राज्य सरकार के द्वारा जो कंडक्ट कराया जाता है वो आपका क्लियर होना आवश्यक है। ये तो है क्वालिफिकेशन। PRT के लिए ग्रेजुएशन आपने कर रखी हो पचास प्रतिशत अंकों के साथ, और उसी के साथ साथ बीईआईईएड या फिर two year DEIEd आपने कर रखी हो। और दोस्तों अगर B.Ed के बेसिस पे आपका सिलेक्शन हो जाता है तो सिलेक्शन के दो साल के अंदर अंदर आपको छह महीने का एक ब्रिज कोर्स करना होगा और सी टेट या टेट भी आपका क्लियर होना आवश्यक है। तो ये क्वालिफिकेशन है। और दोस्तों जो ये recruitment है, ये recruitment आ रही है आर्मी पब्लिक स्कूल्स की तरफ से। कई स्कूल्स का इकट्ठा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, तो आप यहाँ देखिए जो, और दोस्तों यहाँ एक जरूरी पॉइंट हो ये देख लीजिए, ऑनलाइन स्क्रीनिंग एक टेस्ट कंडक्ट कराया जाता है ए डब्ल्यू ई एस के द्वारा आर्मी पब्लिक स्कूल्स के बिहाफ पे, तो उसका स्कोर कार्ड है वो अभी फिलहाल मैंडेटरी नहीं है, नॉट मैंडेटरी, बिल्कुल साफ साफ लिखा हुआ है। इंटरव्यू के लिए यह सिलेक्शन आप ले सकते हैं बगैर इस स्कोर कार्ड के। ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट का जो स्कोर कार्ड है अगर वो आपके पास नहीं है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं और सिलेक्शन भी ले सकते हैं, पर ज्वाइनिंग के दो साल के अंदर अंदर वो टेस्ट आपको क्लियर करना आवश्यक है पचास प्रतिशत अंकों के साथ। तो ये आप ध्यान रखिएगा, फिलहाल मैंडेटरी नहीं है, पर सिलेक्शन अगर आपका हो जाता है तो दो साल के अंदर अंदर आपको पचास प्रतिशत अंकों के साथ वो क्लियर करना आवश्यक है।
ये दोस्तों नोटिफिकेशन है। Selection of teachers through combined selection board CSB on regular basis. हाँ जी दोस्तों, army public school Ambala cantt, Patiala और संगरूर का एक कंबाइंड नोटिफिकेशन जारी किया गया है army public school Ambala cantt की तरफ से। यहाँ जो वैकेंसी है PGT में इंग्लिश की दो, पॉलिटिकल साइंस की एक, बायोलॉजी की एक, इकोनॉमिक्स की एक, कंप्यूटर साइंस की एक, TGT में इंग्लिश की एक, साइंस की दो, सोशल साइंस की एक, फिजिकल एजुकेशन की दो, मैथ की दो, संस्कृत की दो, कंप्यूटर साइंस की दो और म्यूजिक की एक और PRT की एक वैकेंसी है। अपर एज लिमिट 40 साल है फ्रेशर कैंडिडेट्स के लिए। एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए अपर एज लिमिट सत्तावन साल यहाँ निर्धारित की गई है। ऑफिशियल वेबसाइट है A P S Ambala dot E D U dot in. O S T score card as applicable, तो डिटेल नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है, फिलहाल मैंडेटरी नहीं है। सिलेक्शन हो जाता है तो दो साल के अंदर अंदर आपको ये लेना होगा। उसी के साथ साथ सी टेट या टेट मिनिमम साठ प्रतिशत अंकों के साथ TGT और PRT के लिए आपका क्लियर होना आवश्यक है। ऑफलाइन ही आपको आवेदन करना होगा। आपको अपनी हार्ड कॉपी बाय हैंड या by post army public school Ambala cantt में जमा करानी होगी या भेजनी होगी। एड्रेस है to the principal army public school Ambala cantt, 19 Alexandra road, Ambala cantt, Haryana. ये पिन कोड है। आवेदन करने की अंतिम तिथि 22 जनवरी 2024 है। तो ये देख लीजिएगा दोस्तों, सौ रुपये एप्लीकेशन फीस भी इनके लिए निर्धारित की गई है। Self attested copies of certificate and processing fees of rupees hundred non refundable through demand draft payable in favour of army public school. ये ऑफिशियल वेबसाइट है army public school Ambala cantt की। वर्क विद अस पे आप क्लिक करेंगे तो ये पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। ये एडवर्टाइजमेंट है, 9 जनवरी 2024 को जारी किया गया है। दूसरे नंबर पे ये गाइडलाइंस है और ये एप्लीकेशन फॉर्म है, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, मेन मेन सारी जानकारी इस recruitment से जुड़ी हुई बिल्कुल विस्तार से आपके साथ इस वीडियो में शेयर की गई। वीडियो अच्छा लगा तो आप भी इसे लाइक और शेयर करें। तो ठीक है, आज अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।